स्वागत है दोस्तों आपका kirtiman future classes में। यह number system का पार्ट नंबर सातवां है। इससे पहले हमने छह पार्टों को बिल्कुल basic से सॉल्व करवाया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या आप चैनल के playlist में जाएंगे वहां पर भी वीडियो मिल जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में सीखने वाले हैं भाजकों यानी गुणनखंडों की संख्या कैसे ज्ञात करते हैं। इस पर आधारित क्वेश्चन एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर आप इसे सिंपल क्वेश्चन या छोटा क्वेश्चन समझते हैं तो ऐसा है नहीं दोस्तों, इस पर आधारित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर आप इस टाइप के क्वेश्चनों को देखते हैं तो आप छोटा क्वेश्चन समझकर छोड़ देते हैं, लेकिन असल में दोस्तों यही क्वेश्चन बहुत हार्ड होते हैं। तो चलिए इस वीडियो में सीखते हैं भाजकों यानी गुणनखंडों की संख्या कैसे निकालते हैं। बिल्कुल धैर्यपूर्वक ध्यान से समझिएगा, अंत तक वीडियो को देखिएगा, तभी आप आसानी से सीख और समझ पाएंगे। सबसे पहले हम basic के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम आपको ट्रिक बताएंगे जिस ट्रिक की सहायता से आप कुल भाजकों यानी गुणनखंडों की संख्या सिंपली निकाल सकते हैं। जैसे दोस्तों क्वेश्चन है, सौ के कुल भाजकों यानी गुणनखंडों की संख्या कितनी है। दोस्तों यहाँ कुल भाजकों का मतलब है कि सौ में टोटल कितनी संख्याओं से पूरा पूरा भाग किया जा सकता है। इसका मतलब यही है, यहाँ जो संख्या दिया गया है, यहाँ संख्या क्या है सौ, सौ में ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो सौ को पूरा पूरा विभाजित कर सकती हैं। तो देखिए दोस्तों सौ है, सौ में देखिए दोस्तों एक का भी भाग सौ में चला जाएगा, पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा सौ। दो से भी भाग चला जाएगा सौ में, पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। इसी प्रकार चार से भी भाग चला जाएगा सौ में, पच्चीस सौ का सौ होता है। पाँच से भी भाग चला जाएगा सौ में, और दोस्तों यहाँ से दस से भी भाग चला जाएगा सौ में, और दोस्तों किससे भाग जाएगा, बीस से भी भाग चला जाएगा सौ में, ठीक है, और पच्चीस से भी भाग चला जाएगा, ठीक, और पचास से भी भाग चला जाएगा, और अंत में सौ से भी भाग चला जाएगा। तो दोस्तों टोटल कितनी संख्याओं से सौ में भाग किया जा सकता है, तो टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ऐसी नौ संख्याएं हैं। इन नौ संख्याओं के द्वारा सौ को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है। यही दोस्तों क्या होगा, कुल भाजकों यानी गुणनखंडों की संख्या होगी। ठीक है दोस्तों, इस पर आधारित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए सौ में एक से भी भाग चला जाएगा, सौ में एक से भी भाग चला जाएगा, दो से भी भाग चला जाएगा, चार से भी भाग चला जाएगा, पाँच से भी भाग चला जाएगा। भाग चला जाने का मतलब होता है कि पूरा पूरा डिवाइड हो जाए, शेषफल ना बचे। इसी प्रकार दस से भी भाग चला जाएगा, बीस से भी भाग पूरा पूरा चला जाएगा, पच्चीस से भी भाग पूरा चला जाएगा, पचास से और सौ से भी सौ में पूरा पूरा भाग चला जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से टोटल कितनी संख्याओं के द्वारा सौ में भाग दिया जा सकता है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दोस्तों यहाँ से नौ संख्याओं द्वारा सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है। अगर मान लीजिए सौ की जगह पर कोई बड़ी संख्या आ जाती है तो आप ऐसे चेक करते हुए तो कर नहीं सकते हैं, क्योंकि आपको टाइम बचाना है। तो आप ऐसे थोड़ी ना चेक करेंगे कि एक से भाग चला जाएगा, दो से, इस तरीके से आप चेक हर क्वेश्चन को नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों ट्रिक है, ध्यान से समझेंगे। ट्रिक क्या है दोस्तों, जो संख्या दिया गया होगा जिसमें कुल भाजकों यानी गुणनखंडों की संख्या निकालनी होगी, तो उसको सबसे पहले दोस्तों आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे। देखिए सौ है, ठीक है, सौ को हम लिख सकते हैं दस गुणे दस लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दस को हम लिख सकते हैं दो गुणे पाँच लिख सकते हैं और दस को हम लिख सकते हैं दो गुणे पाँच, ठीक दोस्तों। देखिए आधार समान है, दो है यहाँ पर, दो है यहाँ पर, आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, यानी दो की घात एक प्लस एक यानी दो की घात दो हो गया, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ देखिए, यहाँ भी आधार समान है, एक घात इस पे, एक घात इस पे, आधार समान होने पर गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, यानी पाँच का होल स्क्वायर। सबसे पहले दोस्तों जो संख्या दिया गया होगा उसको इस प्रकार तोड़िए जिससे कि आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाए। देखिए दोस्तों आधार ये क्या है, जैसे मान लीजिए दो की घात पाँच है तो ये दो आधार होगा और पाँच घात होगा। तो देखिए दोस्तों आधार क्या हो गया, आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल गया। तो सबसे पहले आप आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे। जो घात है दोस्तों, देखिए यहाँ आधार क्या है, दो, दो अभाज्य संख्या है, इस अभाज्य संख्या की घात कितनी है, दो। तो दोस्तों घात में आप एक को जोड़ देंगे, ठीक है, दो, दो में एक को जोड़ेंगे, ठीक है, इस घात में एक को जोड़ेंगे, पाँच भी अभाज्य संख्या है, इसके ऊपर कितनी घात है, दो घात है, तो इसमें दो लिखेंगे, एक घात को लिखेंगे दो, इसमें भी एक जोड़ करके दोस्तों आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, ये तीन हो गया, गुणे दो में एक को जोड़ेंगे तो तीन आ जाएगा, यानी तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा। यानी टोटल ऐसी नौ संख्याएं हैं जिनके द्वारा सौ को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है। ये दोस्तों ट्रिक है, आप सबसे पहले आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे, जो घात होगा उसमें एक जोड़ेंगे, ठीक है, जो घात होगा उसमें एक जोड़ देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, अगले वाले घात जो हो गई उसमें भी एक जोड़ करके मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ से दो में एक जोड़ेंगे तीन हो गया, दो में एक जोड़ेंगे, इस दो में एक जोड़ेंगे तो तीन हो गया, तीन त्रिक्का नौ, यानी ऐसी टोटल नौ संख्याएं हैं जिनके द्वारा सौ को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, 120 के गुणनखंडों की संख्या कितनी है। कभी-कभी भाजकों की संख्या दे दिया जाता है या गुणनखंडों की संख्या दे दिया जाता है, तो इससे आप कंफ्यूजन में ना रहिएगा। गुणनखंडों की संख्या या भाजकों की संख्या वही होता है। तो हम निकालेंगे 120 के गुणनखंडों की संख्या क्या होगी या भाजकों की संख्या क्या होगी, तो इससे आप परेशान नहीं होंगे। भाजकों की संख्या और गुणनखंडों की संख्या समान ही होती है, उसका कहने का अर्थ एक ही होता है। तो देखिए दोस्तों 120 है, 120 को हम ऐसे थोड़ी ना चेक करेंगे कि हम एक से भी भाग दे सकते हैं, दो से भी, तीन से भी, चार से, ऐसे ऐसे चेक करेंगे तो टाइम बहुत चला जाएगा, तो हम ट्रिक लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए 120 है, 120 को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए बारह गुणे दस लिख सकते हैं, और हम बारह को लिख सकते हैं दो का होल स्क्वायर गुणे तीन लिख सकते हैं। ठीक, और आगे हम लिख सकते हैं दस को लिख सकते हैं दो गुणे पाँच। ठीक है, दो का होल स्क्वायर यानी चार, चार तीन बारह हो गया, और दस को दो गुणे पाँच लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पर आधार समान है, आधार समान होने पर गुणा में अगर उनके बीच गुणा का चिन्ह लगा हुआ है तो घातें आपस में जुड़ जाती हैं, यानी दो की घात दो प्लस एक यानी तीन हो जाएगा। गुणे यहाँ देखिए क्या है, तीन है, तीन के ऊपर कोई घात नहीं तो एक घात है, गुणे यहाँ पाँच है, पाँच के ऊपर कोई घात नहीं तो एक घात है। सबसे पहले देखिए यहाँ 120 दिया गया था, तो इसको आपने आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदल दिया, यानी prime number के रूप में बदल दिया। देखिए दो भी क्या होता है, prime number होता है, तीन भी और पाँच भी। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप आधार को यानी बेस को prime number के रूप में बदलेंगे, अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे। तो देखिए दोस्तों दो भी अभाज्य संख्या है, तीन भी और पाँच भी अभाज्य संख्या है, तो घात में आप एक जोड़ करके सभी घातों में एक जोड़ करके मल्टीप्लाई कर देंगे, तो तीन में एक जोड़ेंगे, ठीक, मल्टीप्लाई यहाँ देखिए दो की घात कितनी है, तीन, तीन में एक जोड़ देंगे, और यहाँ देखिए तीन की घात कितनी है, एक है, तो एक में एक जोड़ देंगे। ठीक दोस्तों, गुणे कर देंगे, पाँच की घात कितनी है, एक है, तो एक लिखेंगे, प्लस एक में एक जोड़ देंगे। यही दोस्तों ट्रिक है, आसान सी ट्रिक है, आप निकाल लेंगे आसानी से। तो तीन में एक को जोड़ेंगे, जो घात होगा उसमें एक जोड़ करके सभी घातों में एक जोड़ करके मल्टीप्लाई कर देंगे। तो तीन में एक को जोड़ेंगे चार हो जाएगा, गुणे एक में एक को जोड़ेंगे दो हो गया, फिर एक में एक को जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा। ठीक दोस्तों, तो चार दूनी आठ दूनी सोलह, यानी दोस्तों सोलह टोटल ऐसी संख्याएं होंगी जिनके द्वारा 120 को पूरी पूरी विभाजित किया जा सकता है। यही दोस्तों क्या होगा, राइट आंसर होगा, यानी सोलह ऐसी संख्याएं होंगी जिन संख्याओं के द्वारा 120 को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है, यानी यहाँ से भाजकों की संख्या क्या आ जाएगा, 16 आ जाएगा। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे भी निकालना चाहें तो निकल जाएगा, लेकिन टाइम बहुत लगेगा, तो आपको टाइम बचाना है तो इस ट्रिक की सहायता से आप निकाल सकते हैं। सबसे पहले आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे, जो घात होगा उसमें एक जोड़ करके जो जितनी भी घात होंगी सब में एक जोड़ करके आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो तीन में एक को जोड़ेंगे चार गुणे एक में एक को जोड़ेंगे तो दो गुणे और एक में एक जोड़ेंगे तो दो, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे सोलह आ जाएगा। यानी दोस्तों 120 को टोटल ऐसी सोलह संख्याएं होंगी जो पूरा पूरा विभाजित कर देंगी, यही राइट आंसर होगा। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, पंद्रह सौ के कुल गुणनखंडों की संख्या कितनी है, यानी कुल भाजकों की संख्या कितनी है। यानी दोस्तों पंद्रह सौ में टोटल कितनी संख्याओं से पूरा पूरा भाग किया जा सकता है। तो देखिए पंद्रह सौ है, ठीक दोस्तों, पंद्रह सौ है तो पंद्रह सौ को हम क्या लिख सकते हैं, पंद्रह गुणे सौ लिख सकते हैं, ठीक। और पंद्रह को हम लिख सकते हैं तीन गुणे पाँच, और सौ को हम लिख सकते हैं दो का होल स्क्वायर गुणे पाँच का होल स्क्वायर, ठीक है। दो का होल स्क्वायर चार और पाँच का होल स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, ठीक दोस्तों। तो देखिए यहाँ इनका दोनों का आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, यानी तीन हो गया गुणे यहाँ पाँच की घात एक है और उनके बीच गुणा का चिन्ह लगा हुआ है। अगर आधार समान है और उनके बीच गुणा का चिन्ह लगा हुआ है तो घातें जुड़ जाएंगी, एक और दो मिलकर तीन हो जाएगा, यानी पाँच की घात तीन हो गया, ठीक। और यहाँ दो का होल स्क्वायर है, ठीक दोस्तों। यहाँ तीन की कोई घात नहीं है तो एक घात है। बस आप क्या करेंगे, देखिए आधार क्या हो गया, अभाज्य संख्या के रूप में बदल गया। सबसे पहले पंद्रह सौ था, पंद्रह सौ को हमने आधार को अभाज्य संख्या के रूप में परिवर्तित कर दिया, ठीक। तो घात कितनी है, तीन की घात कितनी है, एक, तो एक में आप एक को ऐड करेंगे, ठीक दोस्तों। गुणे पाँच की घात कितनी है, तीन है, तो तीन में एक को ऐड कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणे यहाँ दो क्या है, दो अभाज्य संख्या, इस अभाज्य संख्या की घात कितनी है, दो, दो में एक को जोड़ेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे, तो एक में एक को जोड़ेंगे दो, तीन में एक को जोड़ेंगे चार, गुणे दो में एक को जोड़ेंगे तीन हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए दोस्तों दो चौक आठ, आठ त्रिक चौबीस, यानी दोस्तों ऐसी टोटल चौबीस संख्याएं होंगी जिनके द्वारा एक सौ, जिनके द्वारा पंद्रह सौ को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है। तो ऐसी टोटल कितनी संख्याएं होंगी, चौबीस संख्याएं होंगी जिनके द्वारा पंद्रह सौ को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है, जो कि ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों कभी-कभी इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चौथा क्वेश्चन है बयालीस की घात पाँच के कुल भाजकों की संख्या कितनी है। इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो आप परेशान नहीं होंगे, बिल्कुल सिंपल सा करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है, बयालीस की घात पाँच, ठीक है दोस्तों। तो बयालीस को आप क्या लिख सकते हैं, बयालीस को लिख सकते हैं दो गुणे तीन गुणे सात, यानी दो तिहाई छः सत्ते बयालीस लिख सकते हैं, की घात कितनी हो गई, पाँच हो गई। अलग अलग तोड़ देंगे तो दो की घात पाँच हो गया गुणे तीन की घात पाँच हो जाएगा गुणे सात की घात पाँच हो गया। देखिए आधार अभाज्य संख्या के रूप में परिवर्तित हो गया, दो भी अभाज्य संख्या है, तीन भी अभाज्य संख्या है, सात भी अभाज्य संख्या है। तो सबसे पहले आप आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदल देंगे, जो घात होगा उसमें एक जोड़ देंगे, तो दो की घात पाँच है तो पाँच में एक जोड़ देंगे, ठीक है, गुणे तीन की घात कितनी है, पाँच है, तो पाँच में एक जोड़ देंगे, ठीक है, गुणा कर देंगे। और यहाँ सात की घात कितनी है, पाँच, पाँच में एक जोड़ देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो पाँच में एक को जोड़ेंगे छः, पाँच में एक को जोड़ेंगे छः, गुणे पाँच में एक को जोड़ेंगे छः, तो छछवा का छत्तीस छक्का दो सौ सोलह। यानी दोस्तों टोटल दो सौ सोलह ऐसी संख्याएं होंगी जिन संख्याओं के द्वारा बयालीस की घात पाँच को पूरा पूरा विभाजित किया जा सकता है। तो ऐसी टोटल कितनी संख्याएं होंगी, दो सौ सोलह संख्याएं होंगी। अगर आप इसको गिनने ही बैठ जाएंगे तो आप बहुत समय लगा देंगे, तब भी नहीं गिन सकते हैं, क्योंकि दो दो सौ सोलह संख्याएं गिनने में बहुत समय लगेगा। तो दोस्तों यह ट्रिक काफ़ी उपयोगी रहेगा। तो आशा करते हैं इजीली समझ गए होंगे। सबसे पहले आप जो संख्या दिया गया होगा उसमें आधार को सबसे पहले अभाज्य संख्या के रूप में परिवर्तित करेंगे, जो घात होगा उसमें एक जोड़ करके मल्टीप्लाई करते जाएंगे। तो यहाँ देखिए पाँच, दो की घात पाँच है तो पाँच में एक को जोड़ देंगे, गुणे तीन की घात पाँच है तो पाँच में एक को जोड़ देंगे, गुणा सात की घात कितनी है पाँच है तो पाँच में एक को जोड़ देंगे तो छः गुणे छः गुणे छः तो छः छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, यही करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों यह क्वेश्चन आपके लिए है, इसे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्वेश्चन है आठ सौ के कुल भाजकों की संख्या कितनी है। भाजकों की संख्या भी पूछ सकता है या भाजकों की जगह पर गुणनखंडों की संख्या, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, उसका मतलब वही होता है। तो आठ सौ के कुल भाजकों की संख्या कितनी होगी, इसे आप सॉल्व करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करिएगा। अंत में दोस्तों आपसे एक विनम्र निवेदन है कि आप kirtiman future classes के चैनल के पेज को स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसे आप अपने व्हाट्सएप, फेसबुक के स्टेटस पर लगाइए। जो पूछे तो kirtiman future classes के बारे में ज़रूर बताइए। आपसे दोस्तों इतना विनम्र निवेदन है, आप इतना ज़रूर करेंगे, सपोर्ट करेंगे, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।